Antas Yog में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे थाइस को शेप में रखने के लिए बहुत ही इजी एंड सिंपल वर्कआउट। दोनों पैरों में एक से डेढ़ फीट का अंतर, दोनों हाथ कमर पर गहरा सांस भरते हुए एक साइड टर्न करते हुए कमर को ट्विस्ट कीजिए, पैर के घुटने को ज़मीन से लगाने की कोशिश कीजिए, दोनों तरफ से फाइव फाइव टाइम्स। विशेष बात, शरीर के कुछ हिस्सों में आसानी से फैट जमा हो जाता है, उनमें से थाई भी एक है। इसीलिए थाई का फैट कम करना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन थाई को तभी हेल्दी माना जाता है जब इनर थाई अच्छे से टोन हो। सेकंड वर्कआउट, एक पैर को आगे रखते हुए दोनों हाथों को श्वास भरते हुए ऊपर, फिर से क्षमता अनुसार दूसरे पैर को आगे रखिए, दोनों हाथों को श्वास भरते हुए ऊपर, मैक्सिमम दबाव बॉडी का नीचे की तरफ, दोनों तरफ से फाइव फाइव टाइम्स, या क्षमता अनुसार आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। थाइस की शेप के लिए बहुत ही बढ़िया वर्कआउट। थर्ड वर्कआउट, पूरे शरीर का मोटापा कम करने के साथ साथ शरीर में फुर्ती लाने के लिए सांस को बाहर निकालते हुए पैर को मैक्सिमम आगे रखिए, दोनों हाथों को साइड में रखकर बैलेंस कीजिए, धीरे से वापस उसी पैर को पीछे की ओर ले जाते हुए दोनों पैरों से फाइव फाइव टाइम्स। इस एक्सरसाइज को नियमित रूप से करने से आपके शरीर की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी। इसके अलावा पैरों का कोई भी दर्द हो वो अपने आप भाग जाएगा। रिलैक्स होकर वन बाय वन एक एक पैर को आगे पीछे करने का अभ्यास। पैरों की मांसपेशियों को मजबूत बनाने के साथ साथ टोटल बॉडी वर्कआउट पूरे शरीर की फिटनेस के लिए बहुत बढ़िया वर्कआउट।